हमारे व्यूअर्स के कुछ क्वेश्चंस हैं सर, वो हम लोग लेते हैं एक बार।
जी।
आ, ये कोई YouTube चैनल है R K R M L M D S.
जी।
मेरे अपलाइन 200 किलोमीटर दूर रहते हैं, वो हेल्प नहीं दे पा रहे हैं, क्या करें?
<laughs> बहुत अच्छी बात है, अपलाइन हेल्प नहीं दे पा रहे तो आप खुद की हेल्प कर लो, वही सबसे अच्छा रहेगा।
हम्म, अच्छा। हम्म,
और खुद की हेल्प के लिए अपलाइन का पहले तो डेफिनेशन क्लियर कर लीजिए।
हम्म,
अपलाइन का मतलब आपके लिए काम करे वो नहीं है।
हम्म,
अपलाइन का मतलब है इस इस इंडस्ट्री के बारे में आपको नॉलेज दे, डायरेक्शन दे, और साथ साथ में प्रैक्टिकली कुछ चार पांच प्रेजेंटेशन करके दिखाए कि प्रेजेंटेशन कैसे होता है।
डायरेक्शन दे, हम्म,
जो सारी चीज़ें आज की डेट में YouTube और बुक्स में अवेलेबल हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो अपलाइन का मतलब मुझे नहीं, लोग अलग अलग तरीके से यूज़ करते हैं, लेकिन 200 किलोमीटर क्या 2 लाख किलोमीटर दूर है तो भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए।
हम्म, हम्म, राइट राइट।
इस दुनिया में नहीं है तो भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। मेरी अपलाइन ने छोड़ दिया बिजनेस, वो है ही नहीं, <laughs> फिर भी मैंने कर लिया।
अच्छा। हम्म,
तो वो बात नहीं है कि अपलाइन होगी तो एग्जैक्टली, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना स्टार्ट कर दो।
हम्म, अपनी अपनी इच्छा होनी चाहिए कि मुझे करना है। हम्म,
जिस जिस दिन ये दिमाग से आप हटा दोगे ना कि मुझे ही करना है, तो 90% प्रॉब्लम वहीं सॉल्व हो जाएगी।
हम्म, हम्म,
वो करेगा, उसको पैसे मिल रहे हैं, उसको करना चाहिए। लोग अपनी एनर्जी को उसी में वेस्ट करते हैं।
हम्म,
मैं बोलता हूं कि दूर क्या है, नहीं है तो भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए।
हम्म, राइट।
तो आप स्टार्ट करो, ये तो आपके पास मौका है अपने आप को साबित करने का। जब आपकी हजारों लाखों की टीम बनेगी ना, तो लोग आपको जानेंगे, अपलाइन को नहीं, क्योंकि आपने बनाई है।
हम्म, दैट्स ग्रेट सर. अगला प्रश्न है सर टीकाराम सहारे जी का। सर मेरा छोटा सा सवाल है, सही कंपनी चुनने का सही पैमाना क्या है?
जी, हम वैसे पहले एपिसोड में बात कर चुके हैं कि सही कंपनी का मतलब ये होता है कि मैं उस कंपनी में नहीं भी जुड़ूं तो क्या उसके प्रोडक्ट यूज़ करूंगा।
जी जी जी। हम्म, अच्छा, हाँ।
सबसे पहले प्रोडक्ट आती है जी, क्योंकि जी
पहला पहला क्राइटेरिया है प्रोडक्ट। अगर अपॉर्चुनिटी नहीं है तो भी प्रोडक्ट मैं उसको परचेज कर सकता हूँ, तो वो चेक करना है।
वो क्वालिटी, वो दाम, वो रेंज जो मेरी मुझे ज़रूरत है, अगर वो ज़बरदस्ती वाली नहीं, आप देखें ना, या तो प्राइस दस दस गुना होंगे, चार गुना होंगे, या फिर प्रोडक्ट ही काम के नहीं होंगे, या दोनों होगा प्राइस और प्रोडक्ट, तो फिर क्वालिटी नहीं होगी।
हाँ, राइट राइट, ज़बरदस्ती वाली नहीं है। हम्म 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 हम्म।
तो कहीं भी एक जगह पंचर आता है तो फिर मैं उसको मानूंगा कि वो कंपनी नहीं करनी चाहिए।
एक सर एक ट्रेंड चल गया है direct selling सर।
दूसरा, कंपनी का बैकग्राउंड।
हाँ प्लीज़ कैरी ऑन।
हाँ जी, कंपनी का बैकग्राउंड भी देखना पड़ेगा, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि मैं सही प्रोडक्ट लेके आया, अल्पेश गज्जर, मैं खुद सही प्रोडक्ट लेके आया, सही प्राइस में लेके आया और सही रेंज लेके आया, लेकिन मेरी ताकत क्या है एक्चुअली direct selling चलाने की?
हम्म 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 हम्म
तो आप अगर मेरी प्रोफाइल पे जाओगे तो मैं खुद बोलता हूँ कि मेरी ताकत नहीं है, क्योंकि जब तक मेरे अकाउंट में 100, 200, 500, हज़ार करोड़ नहीं पड़े मैं direct selling इंडस्ट्री नहीं चला सकता।
हम्म। हम्म। True true.
तो लोग जो है, ये तो पहले इन्होंने बहुत कंपनियां कर ली, अब इनके पास अनुभव आया, अब इनको पता चला कि direct selling में लोगों को क्या तकलीफ आती है, वो सारी निकाल के कंपनी खोली है।
हम्म हम्म।
<laughs> तो बड़ा अजीब सा लगता है।
हम्म।
तो ये आप कंपनी का बैकग्राउंड और फिर फिर प्लान और बाकी की चीज़ें जो हम प्रोडक्ट प्रोफाइल फाइव पीस जो बोलते हैं
राइट। वो मतलब सबसे पहला पैमाना प्रोडक्ट है और दूसरा कंपनी की प्रोफाइल आप चेक करें।
जी, क्योंकि आपको फिर टाइम पे पेमेंट नहीं मिलेगा तो क्या करोगे?
<laughs> Right, that's great.
अगर आपने अभी तक chat with Surender Vats channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको आने वाली सभी वीडियोस की अपडेट सबसे पहले मिले और हमारी किसी वीडियो को मिस ना करें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करके अपना प्यार जरूर दें।